आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आज के वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं का, जिसका भी अगर हिंदी कोर या फिर हिंदी इलेक्टिव है, यानी हिंदी अगर सब्जेक्ट है कक्षा ग्यारहवीं में, तो फिर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो से, यानी आपका ये वीडियो का सीरीज का पहला सीरीज है, इस सीरीज वाले वीडियो से तकरीबन 10 नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। आपको सिलेबस अगर पता नहीं होगा तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहला जो क्वेश्चन रहेगा तकरीबन दो पेसेज से क्वेश्चन रहेंगे, टोटल तीन तीन क्वेश्चन रहेंगे दोनों पेसेज से, या फिर चार चार क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद जो सेक्शन है वो आपका यही दस मार्क्स वाला सेक्शन है, जिसे हम लोग बोलेंगे कार्यालय हिंदी एवं रचनात्मक लेखन, या फिर इसे बोला जा सकता है संचार और संचार के माध्यम, यानी जनसंचार के माध्यम, या फिर इसे और तरीके से भी बोल सकते हैं अभिव्यक्ति तथा माध्यम। बहुत सारे नाम है। तो इसी टॉपिक्स को हम लोग कवर करेंगे आज के वीडियो में, और इसका सीरीज चलेगा तकरीबन डेढ़ सौ क्वेश्चन का सीरीज है और इसको तकरीबन 50-50 क्वेश्चन का सीरीज हम लोग कंप्लीट करेंगे। अगर आप इसी तरह तैयारी करते हो पार्ट वाइज में, तभी आपको एग्जाम में क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की क्षमता बढ़ेगी, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जनसंचार माध्यम में रिपोर्टर को हिंदी में क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा रिपोर्टर को हिंदी में कहा जाता है संवाददाता। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, समाचार लेखन की शैली क्या कहलाती है? तो समाचार लेखन की शैली को कहा जाता है उल्टा पिरामिड शैली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर, रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप कैसा होना चाहिए? जो रिपोर्ट तैयार किया जाता है रिपोर्टर के द्वारा, तो उसका कैसा होना चाहिए जानकारी? एकदम काल्पनिक होना चाहिए, या फिर कथात्मक, या फिर विस्तृत, या फिर तथ्यात्मक और सच्ची घटना पर आधारित। तो देखिए इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर। अगर आप कोई भी न्यूज़ देखते हो, अगर उसमें बातें सच्ची नहीं होती है, सच्ची घटना पर आधारित नहीं होती है, तो आपको कितना अच्छा लगेगा देखने में, और एकदम तथ्य के अनुसार, कोई भी गलत डायरेक्शन में नहीं, तो यही आपका उत्तर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर, निबंध का एक अति आवश्यक गुण है। तो निबंध का एक आवश्यक गुण क्या होता है कि ये मौलिकता होता है, ठीक है। इसमें आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर, पत्रकारिता शब्द का आरंभ किस विद्या से हुआ है? तो ये आपका समाचार पत्र से हुआ है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर, जनसंचार माध्यमों के अंतर्गत रेडियो एक विशेष खाली जगह माध्यम है। यानी जन का मतलब होता है लोग, व्यक्ति, अगर उनके पास जो भी संचार माध्यम, जो भी संचार पहुंचता है, जो भी न्यूज़ पहुंचता है, उसका माध्यम बहुत सारा है, उसी में से एक रेडियो है। तो इसका एक विशेष माध्यम क्या है? तो माध्यम है आपका श्रव्य। श्रव्य मतलब होता है जिस माध्यम से आवाज़ निकलती है, तो रेडियो से आवाज़ निकलता है ना, इसी को कहा जाता है श्रव्य, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर, अमर उजाला समाचार पत्र है। अमर उजाला कैसा पत्र है? तो ये आपका हिंदी का है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर, किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन क्या कहलाता है? तो खास है ना, यानी विशेष है, तो इसका उत्तर होगा विशेष लेखन। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, कार्यालय पत्र का ही एक रूप है।
तो कार्यालय जो पत्र है वो किसका रूप है, इसका क्या रूप है? इसका रूप है औपचारिक पत्र। समझिए ध्यान से, आप लोग लेटर दो प्रकार के होते हैं, आप लोग पढ़े होंगे इंग्लिश में भी और हिंदी में भी पढ़े होंगे कि दो प्रकार के पत्र होते हैं, एक अनौपचारिक, एक होता है औपचारिक। मतलब जो फॉर्मल होता है ना, जो फॉर्मल होता है उसे कहते हैं हम लोग औपचारिक, ठीक है। कहीं भी अगर कार्यालय में पत्र लिखते हैं या फिर कहीं दफ्तर में पत्र लिखते हैं या फिर टीचर के पास पत्र लिखते हैं, कहने का मतलब है फॉर्मल लोगों के पास अगर पत्र लिखा जाए उसे कहते हैं औपचारिक पत्र। और अगर अनफॉर्मल मतलब जैसे कि भैया, दीदी, दोस्त, ये सब उतना रिस्पेक्टेबल नहीं है, ठीक है, आप इन्हें अनफॉर्मल के कैटेगरी में आंक सकते हो, तो उसे कहेंगे अनौपचारिक। तो यहाँ पर कार्यालय का उत्तर होगा औपचारिक। आगे देखिए 11 नंबर, समाचार लेखन में कितने ककार होते हैं? तो टोटल छः होते हैं। अगर कोई स्टूडेंट पढ़े होंगे, हल्का सा भी कहीं से भी पढ़े होंगे, तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि छः कौन कौन है, ठीक है। 12 नंबर, आलेख खाली जगह का ही एक ही रूप है, तो आलेख किसका रूप है? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन यानी निबंध का। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निबंध का अर्थ क्या होता है? इसका उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर ए, बांधना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर, माता के नाम जो पत्र लिखा जाता है वह पत्र लेखन किस भेद के अंतर्गत आता है? मतलब अपनी माँ के पास या बहन के पास या किसी भी दोस्त वगैरह जो भी रिश्तेदार है उन सभी के पास अगर आप पत्र लिखते हो तो वो किस प्रकार के पत्र में आता है? वो आता है आपका अनौपचारिक, ठीक है, मैंने अभी बताया ना, तो वही चीज़ है यहाँ पर। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर, संपादकीय किसके द्वारा लिखा जाता है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा, संपादक के द्वारा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में से सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? इसका उत्तर होगा प्रिंट माध्यम। मतलब सबसे पुराना ऐसा माध्यम जिसके द्वारा हम लोग न्यूज़, अखबार या फिर जो भी खबरें होती थी उसको पढ़ते थे, तो वो प्रिंट वाला यानी अखबार वाला ही ना माध्यम था, तो वही यहाँ पर इसका उत्तर होगा प्रिंट माध्यम। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, पत्रकारिता का मूल तत्व क्या है? तो पत्रकारिता का मूल तत्व ऑप्शन नंबर तीसरा जिज्ञासा, ठीक है। आगे देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा निबंध का एक भाग है? तो अठारह नंबर का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर वन प्रस्तावना। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका उन्नीस नंबर, निबंध खाली जगह साहित्य की एक विद्या है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा गद्य, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका बीसवां नंबर, प्रार्थना पत्र में आपका विश्वासी लिखने के बाद किसका हस्ताक्षर होता है? आप लिखते हो ना पूरा पत्र लिख देने के बाद फिर क्या लिखते हो आखिर में आपका विश्वासी, फिर आप अपना हस्ताक्षर करते हो। तो यहाँ पर आपको बताना है तो वो कौन हस्ताक्षर करता है चारों ऑप्शन में से, प्रधानाचार्य जी नहीं, प्राप्तकर्ता मतलब जिसे मिलता है वो जी नहीं, संपादक का वो भी नहीं, इसका उत्तर क्या होगा प्रेषक का, ठीक है, यानी जो लिखता है जिसको प्रॉब्लम होता है वही, ठीक है, जिसके नाम से लिखा जाता है, या यहाँ पर लिखा रहता अगर आवेदक तो भी आप वही मारते, ठीक है, आवेदक ही। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इक्कीस नंबर, विद्यालय में अवकाश हेतु दिए गए आवेदन में किसे संबोधित किया जाता है?
मतलब विद्यालय में जो छुट्टी के लिए आवेदन दिया जाता है तो उसमें संबोधित किसे किया जाता है? तो प्रधानाचार्य को, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर, सर्वप्रथम मुद्रण का प्रारंभ कहाँ हुआ? देखिए मुद्रण अगर जहाँ भी वर्ड आएगा ना, मुद्रण और प्रिंट माध्यम दोनों सेम होते हैं, ठीक है। मुद्रण मतलब आपको रुपया नहीं समझ लेना है, ठीक है। तो वही प्रिंट माध्यम सबसे पहले कहाँ प्रचलित हुआ? तो चीन में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 23 नंबर, फिल्में जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आते हैं? आप लोग फिल्म देखते होंगे, वहाँ पर आवाज़ें भी आती है, है ना, एक्शन चलता है, म्यूज़िक चलता है और वहाँ पर वीडियोग्राफी भी होता है, यानी दिखता भी है, है ना। तो मेन चीज़ है यहाँ पर दृश्य भी दिखते हैं, सुनाई भी देता है। तो यानी ये दोनों अगर जिसमें रहेंगे तो वही माध्यम कहलाएगा फिल्म वाले जनसंचार माध्यम। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, संचार शब्द की उत्पत्ति चर शब्द से हुई है, तो चर का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है चलना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर, भारत में टेलीविज़न का प्रारंभ कब हुआ? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन, 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में। 26 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, मीडिया की भाषा में बीट किसे कहते हैं? इसका उत्तर होगा संवाददाताओं के बीच कार्य विभाजन को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर, ऑल इंडिया रेडियो की विविधता स्थापना किस वर्ष हुई? मतलब ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई है ये आपको बताना है। इसका उत्तर होगा 1936 ईस्वी में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर, भारत की पहली मूक फिल्म किसने बनाई थी? तो यहाँ पर देखिए 28 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर दूसरा, दादा साहब फाल्के ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 29 नंबर, दूरदर्शन नामक निकाय की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसका जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर तीसरा 1976 में। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर, 30 नंबर क्या आपका, किस प्रकार के समाचारों में शब्द, ध्वनि और दृश्य तीनों का मेल होता है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी इंटरनेट में। टेलीविज़न नहीं होगा, टेलीविज़न में ये शब्द रहता भी है नहीं भी रहता है, ठीक है, लेकिन ध्वनि और दृश्य ये टेलीविज़न में हो जाता है, लेकिन यहाँ पर शब्द बोला गया है तो शब्द क्या होता है, इंटरनेट में होता है, ठीक है। यहाँ पर ये आंसर रॉन्ग है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, वेबसाइट पर विशुद्ध पत्रकारिता किसने शुरू की? तो वेबसाइट वाला जो आप लोग देखते हो ना, कभी गूगल में सर्च मारते हो, गूगल में सर्च मारने के बाद जो आपको न्यूज़ मिलता है वही है। तो ये किसने शुरू किया था? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला, तहलका डॉट कॉम ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका 32 नंबर, स्वरूप विस्तार की दृष्टि से प्रतिवेदन कितने प्रकार के होते हैं? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी दो प्रकार के। 33 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, भारत में कौन सा समाचार पत्र इंटरनेट पर उपलब्ध नहीं है? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 4 केसरी, बाकी ये सारे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, किसी समाचार के पहले अनुच्छेद या आरंभिक 2-3 पंक्तियों को उसका खाली जगह मतलब कहते क्या है? तो उसे कहते हैं मुखड़ा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 35 नंबर। आगे देखिए नेक्स्ट 36 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्नांकित में से कौन समाचार माध्यमों का उपकरण नहीं है? इसका उत्तर होगा महल।
बाकी ये सारे समाचार पत्र के या समाचार माध्यम के उपकरण हैं, ठीक है, जिससे हम लोग न्यूज़ वगैरह सुन सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रण ध्वनि दृश्य। मुद्रण ध्वनि दृश्य। अब मुद्रण क्या होता है? मुद्रण मतलब जो पत्र होता है ना, अखबार होता है जिसमें प्रिंट किया हुआ रहता है, वही मुद्रण माध्यम, वही प्रिंट माध्यम, दोनों सेम है, अलग नाम बोला गया है कि मुद्रण माध्यम और कहीं पर बोला गया उसको प्रिंट माध्यम। तो मुद्रण, ध्वनि, दृश्य, फिल्म आदि सभी प्रकार के संचार माध्यमों का संगम क्या कहलाता है? इंटरनेट कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अड़तीस नंबर, समाचार लेखन में निम्नांकित में से किन की भूमिका महत्वपूर्ण होती है? तो संपादक मंडल की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन उनचालीस नंबर, संचार शास्त्री विल्बर श्रम ने कहा है, क्या कहा है कि संचार अनुभवों की क्या है? साझेदारी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस नंबर, प्रिंट मीडिया को खाली जगह के नाम से जाना जाता है, तो किस नाम से जाना जाता है? समाचार पत्र के नाम से। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इकतालीस नंबर, हिंदी का पहला समाचार पत्र किस वर्ष प्रकाशित किया गया है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी 1826 ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस नंबर, आज़ादी के पूर्व छपने वाले समाचार पत्रों में से एक है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला केसरी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तैंतालीस नंबर, टीवी चैनलों में तत्काल प्रसारित समाचारों के प्रकारों में से एक है, तो देखिए यहाँ पर तत्काल प्रसारित, इसका मतलब होता है लाइव प्रसारण। तो लाइव प्रसारण क्या होता है? कभी कार्टून देख के और लाइव प्रसारण नहीं, या फिर मॉर्निंग न्यूज़, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा ब्रेकिंग न्यूज़, ठीक है। जो भी ब्रेकिंग न्यूज़ होता है उसको डायरेक्ट लाइव प्रसारण करते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चवालीस नंबर, किसी विशेष विषय के विशेषज्ञ और विश्लेषक को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं विशेष संवाददाता। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पैंतालीस नंबर, रिपोर्टर को हिंदी में क्या कहते हैं? रिपोर्टर को हिंदी में प्रतिवेदन कहते हैं, ठीक है। और एक नाम होता है जो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया था, लेकिन वो ऑप्शन में यहाँ नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर्टी सिक्स, समाचार पत्र की नीति, सोच और विचारधारा की अभिव्यक्ति होती है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला, संपादकीय लेख की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतालीस नंबर, किसी लिखित सामग्री को त्रुटि विहीन करके उसको पढ़ने योग्य बनाना क्या कहलाता है? कोई भी मिस्टेक्स है उसको सुधार के पढ़ने लायक बनाना क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर, संपादन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका अड़तालीस नंबर, रेडियो द्वारा, ठीक है, रेडियो के द्वारा प्रसारित समाचार के किन माध्यमों से हम तक पहुंचाया जाता है? तो भाई श्रव्य माध्यम, क्योंकि रेडियो से केवल हमें सुनाई ही देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट उनचास नंबर, फीचर में तथ्यों की प्रस्तुति का ढंग खाली जगह होता है। जो फीचर होता है उसमें तथ्य जो होते हैं वो कैसे प्रस्तुत करते हैं, यानी हम लोग को दिखाते कैसे हैं, तो मनोरंजन के जैसा, ठीक है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा। पचास नंबर देखिए, पत्र लेखन के मुख्यतः कितने प्रकार होते हैं? तो पत्र लेखन के दो होते हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा कौन कौन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए टोटल पचास क्वेश्चन मैंने करवा दिए, बाकी बचे वन हंड्रेड क्वेश्चन, उसको भी नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले आप लोग जो भी अगर वीडियो देख रहे हो क्लास ग्यारहवीं के स्टूडेंट, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करना है, ठीक है। उसके बाद साथ ही साथ आप लोग जो भी नए व्यूअर हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है बेहतर नंबर लाने के लिए ग्यारहवीं कक्षा में। साथ ही साथ बारहवीं में भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इस चैनल के माध्यम से थ्योरिकल तरीके से, नए शिक्षा नीति के तरीके से नए सिलेबस को कवर किया जाएगा। तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।